नमस्कार, स्वागत है आपका हमारी खास पेशकश में। आपके साथ मैं हूं लक्ष्मी उपाध्याय। हमेशा की तरह आज फिर हम हाजिर हैं आपकी बत्ती जलाने, कुछ ऐसी बातों के साथ जो यूं तो आपके सामने है पर आपने कभी उनके बारे में सोचा ही नहीं। इतना ही नहीं, हम बात करेंगे उन चीजों की भी जो हमें बचपन से सिखाया पढ़ाया तो जाता है, पर क्या हमने कभी सोचा है कि कितना सही है और कितना नहीं। तो रोजमर्रा की चीज में छुपे हुए फैक्ट्स और मिथ से हम उठाएंगे पर्दा, इसमें साथ देंगे हमारा एक्सपर्ट। तो डार्कनेस से पर्दा हटाओ और बत्ती जलाओ।
आप भी हैं Earphones पर गाने सुनने के शौकीन। Earphones लगाकर फिल्म देखना आपको पसंद है। सावधान, Earphones आपको कर सकते हैं बीमार, बहरेपन का हो सकते हैं शिकार। ऐसा मनोरंजन पड़ सकता है सेहत पर भारी, हो सकती है गंभीर बीमारी। सोच से पर्दा हटाओ, बत्ती जलाओ।
तो क्यों है ये ईयरफोन की आदत खराब, इसी पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर गौतम वीर सिंह जी, जो ENT specialist हैं, जो इस वक्त हमारे साथ हैं, आज के एक्सपर्ट हैं। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे इस खास कार्यक्रम में।
नमस्कार।
तो दर्शक भी कर सकते हैं सवाल हमारे एक्सपर्ट के साथ। इस पर नंबर हम आपको लगातार बता दें जो आपके सामने फ्लैश होंगे, जिन पर आपको कॉल करना है 01207153787, 01207153826। इसके साथ ही आप हमारे साथ सोशल मीडिया के जरिए भी जुड़ सकते हैं, आप हमें सवाल कर सकते हैं। ट्विटर पर हमारे साथ जुड़िए, ज़ी राजस्थान पर हैशटैग बत्ती जलाओ के साथ आप सवाल करें, और फेसबुक पर भी हमारे साथ आप लाइव जुड़ सकते हैं, सवाल कर सकते हैं। zee Rajasthan news के नाम से हमारा पेज है, वहां पर आप लाइव शो में कमेंट बॉक्स में हैशटैग बत्ती जलाओ के साथ अपना सवाल कर सकते हैं, जिसे हम अपने प्रोग्राम में शामिल करेंगे। तो बहुत जरूरी है, बहुत महत्वपूर्ण आज का मुद्दा है, आप भी अपने सवाल कर सकते हैं। चर्चा की शुरुआत करेंगे, खास मेहमान हमारे साथ रहेंगे, दर्शक भी हमारे साथ जुड़ेंगे, लेकिन उससे पहले ये रिपोर्ट।
अपने आसपास ऐसे लोगों को तो आपने जरूर देखा होगा जो लगातार कानों में ईयरफोन लगाए रहते हैं। शायद आप भी ऐसा ही करते होंगे। लेकिन क्या आप जानते हैं कि ये ईयरफोन लगाना और तेज आवाज में गाने सुनना आपके लिए कितना नुकसानदायक है? ये आपको कई बीमारियों की सौगात भी दे सकता है। आजकल हर किसी के पास स्मार्टफोन है, या यूं कहें कि ये स्मार्टफोन हमारी लाइफस्टाइल की जरूरत बनती जा रही है। खाते पीते सोते जागते अगर हमें कुछ चाहिए तो वो है हमारा मोबाइल फोन, और हमारी यही जरूरत हमें ईयरफोन की तरफ अपना रुख मोड़ने पर मजबूर कर देती है, क्योंकि इसके जरिए हम फोन पर भी बने रह सकते हैं और साथ ही हमारा काम भी हो सकता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि ईयरफोन का सही ढंग से इस्तेमाल ना करने से हमारी जान को खतरा हो सकता है? ये केवल हमारे कानों को ही नहीं, बल्कि ये हमारे शरीर को कई और तरह से भी नुकसान पहुंचाता है। आइए जानते हैं लंबे समय तक ईयरफोन का इस्तेमाल करने से क्या क्या नुकसान हो सकते हैं। कम सुनाई देना। ज्यादातर ईयरफोन में हाई डेसिबल वेव्स होते हैं। इसका इस्तेमाल करने से हमारी सुनने की क्षमता खो सकती है। ईयरफोन के लगातार इस्तेमाल से सुनने की क्षमता 40 से 50 डेसिबल तक कम हो जाती है। कान का पर्दा वाइब्रेट होने लगता है, दूर की आवाज सुनने में परेशानी होने लगती है, यहाँ तक कि इससे बहरापन भी हो सकता है। कान सुन्न होना। लंबे समय तक ईयरफोन से गाना सुनने से कान सुन्न हो जाते हैं, जिससे धीरे धीरे सुनने की क्षमता जा सकती है। ईयरफोन बाहरी भाग के कान के पर्दे को नुकसान पहुंचाने के साथ साथ अंदरूनी हेयर सेल्स को भी तकलीफ पहुंचाता है। ईयर इन्फेक्शन। ईयरफोन के लंबे समय तक इस्तेमाल से कान में इन्फेक्शन भी हो सकता है। रिसर्च के मुताबिक ईयरफोन पर अगर 90 डेसिबल की आवाज अगर 40 घंटे से ज्यादा सुनी जाए तो कान की नसें पूरी तरह से डेड हो जाती हैं। डॉक्टरों के अनुसार इनके ज्यादा इस्तेमाल से कानों में कई तरह की समस्या हो सकती है, जिनमें कान में छन छन की आवाज आना, चक्कर आना, सनसनाहट, नींद न आना, सिर और कान में दर्द शामिल है। दिमाग पर बुरा प्रभाव। ईयरफोन के लंबे समय तक इस्तेमाल से दिमाग पर बुरा असर पड़ता है। ईयरफोन से निकलने वाली इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स दिमाग के सेल्स को काफी नुकसान पहुंचाती हैं। रिसर्च से ये बात पता चली है कि लगभग 50% युवाओं में कान की समस्या का कारण ईयरफोन्स का ज्यादा इस्तेमाल करना है। इसके साथ ही ईयरफोन्स के ज्यादा इस्तेमाल से कान में दर्द, सिर दर्द या नींद न आने जैसी कई समस्याएं हो सकती हैं। कैंसर हो सकता है। ईयरफोन्स के ज्यादा इस्तेमाल से मानसिक बीमारियां होने का खतरा बढ़ जाता है। इतना ही नहीं, तेज आवाज में गाना सुनने से दिल की बीमारी और कैंसर होने का भी खतरा बढ़ जाता है। बाहरी नुकसान। ईयरफोन का ज्यादा इस्तेमाल करने से हम बाहरी दुनिया से डिस्कनेक्टेड रहते हैं। यही वजह है कि आजकल होने वाली कई दुर्घटनाएं ईयरफोन लगाकर म्यूजिक सुनने की वजह से होती हैं।
कैसे बचें ईयरफोन्स के बुरे असर से? ईयरफोन्स का इस्तेमाल कम से कम करने की आदत डालें। अगर आपको घंटों ईयरफोन लगाकर काम करना है तो हर एक घंटे में कम से कम 5 मिनट का ब्रेक लें। सड़क पर या राह चलते कभी भी ईयरफोन का इस्तेमाल ना करें। इतना ही नहीं, अच्छी क्वालिटी के ही ईयरफोन्स का इस्तेमाल करें और हो सके तो ईयरफोन्स की बजाय हेडफोन का इस्तेमाल करें और जब भी किसी के साथ ईयरफोन शेयर करें तो उसे सैनिटाइजर से साफ करना ना भूलें। तो अगर आपको भी ईयरफोन और हेडफोन की लत है तो समय रहते संभल जाएं और इसके बुरे प्रभावों को जानकर अपनी इस आदत में सुधार जरूर लाएं, क्योंकि ऐसा करके ही आप एक हेल्दी लाइफ एंजॉय कर पाएंगे। Bureau report, Zee Media.
तो आपने देखा होगा कि शायद ही कुछ लोग ऐसे हों जो ईयरफोन्स का इस्तेमाल न करते हों। अक्सर लोग चाहे घर से निकलते हैं, चाहे सफ़र करते हैं, एटलीस्ट जब ऑफिस तक पहुंचते हैं तो भी सोचते हैं कि जो रास्ते 2 घंटे का जो सफ़र है उसको भी ईयरफोन लगाकर गाने सुन लिए जाएं। इस वक्त हमारे साथ हमारे एक्सपर्ट खास मेहमान डॉक्टर गौतम वीर जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। सर, बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से आपके कार्यक्रम का। सर, मैं सबसे पहले समझना चाहूंगी, दिनचर्या का कहते हैं कि एक हिस्सा बन चुका है लोगों के लिए ईयरफोन, अगर मैं गलत नहीं हूं तो। आप देखते हैं सुबह जब लोग ऑफिस के लिए निकलते हैं तो सबसे पहले ईयरफोन लेना नहीं बोलते हैं। जो हमारी रिपोर्ट कह रही है कि बहुत ज्यादा खतरनाक हो सकता है हमारी सेहत के लिए, इसकी वजह क्या है, आप कैसे देखते हैं इसे?
नहीं देखिए, ईयरफोन जो है वो बहुत ख़तरनाक है। आपने बताया कि 90 डेसिबल साउंड अगर 40 घंटे के लिए यूज़ करते हैं तो बिल्कुल सुनवाई चली जाती है। हमारी स्टडीज़ कहती हैं कि अगर आप 90 डेसिबल्स पे अगर एक सवा घंटे भी कंटिन्यूसली सुनते हैं ईयरफोन्स तो आपको ज़रूर कोई ना कोई प्रॉब्लम हो सकती है। और जैसे आपने बताया आपने अभी अभी वीडियो क्लिपिंग में कि जैसे कि चक्कर आना, उसके बाद कानों में आवाज़ें आना और सुनने पे तो डेफिनेटली इफ़ेक्ट पड़ता है। और ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है बच्चों के अंदर। ये जो 90 डेसिबल्स का जो टाइम है सवा घंटे का, ये और भी कम हो जाता है। तो जैसे इसको अवॉइड करने के लिए एक बड़ा सिंपल तरीका है जो हम लोग यूज़ करते हैं, वो है रूल ऑफ 60/60, कि आप जैसे अपना वॉल्यूम जो है वो 60% पे रखिए और केवल 60 मिनट्स के लिए ही आप ये ईयरफोन यूज़ करें और उसके बाद आप ब्रेक लें 5-10 मिनट का, ताकि आपके जो सेल्स हैं, जो सुनने के जो सेल्स होते हैं, जो नर्व्स होती हैं ब्रेन में, उनको रेस्ट मिले।
जी
और अगर आपका फिर मन करता है तो आप ज़रूर ईयरफोन लगा सकते हैं। बट ये रूल ऑफ 60 बड़ा सिंपल रूल है, अगर आप इसको लगाएंगे तो देखने में आया है कि इससे सुनवाई पे थोड़ा कम असर पड़ेगा।
जी। तो अगर हम क्वालिटी की बात करें, चूंकि रिपोर्ट में ये भी कहा गया कि अगर आप ईयरफोन का इस्तेमाल करते हैं तो आपको उसकी क्वालिटी का ध्यान रखना होगा। किस तरीके से उसकी क्वालिटी को हम पहचान सकते हैं कि अगर हम इसका इस्तेमाल कर रहे हैं तो ये हमारे लिए घातक नहीं होगी, हानिकारक नहीं होगी, हमारे ईयर पर या हमारी बॉडी पर कोई नेगेटिव इम्पैक्ट इसका नहीं पड़ेगा?
देखो, ईयरफोन्स की ना क्वालिटी बहुत वेरी करती है मार्केट में। अनफॉर्चुनेटली हमारी जो हमारा देश है वो बहुत ही जैसे कॉस्ट सेंसिटिव है। आपने देखा है कि हमारी चीज़ सस्ती सबसे पहले मार्केट में इसी के लिए जाते हैं। तो जो सस्ते ईयरफोन्स हैं उसमें तो मैक्सिमम आपको नुकसान होता है, क्योंकि उसमें ना वॉइस ये नॉइज़ कैंसलिंग इफेक्ट नहीं होता है।
जी।
अगर आप महंगे महंगे ईयरफोन्स खरीदते हैं, जैसे एक दो कंपनीज हैं, ये नहीं कि मैं किसी कंपनी को प्रमोट कर रहा हूँ, पर जैसे कोई बोस कंपनी है, आपने सुना होगा, उनके ईयरफोन्स आते हैं, वो बहुत महंगे आते हैं और वो यूएस की कंपनी है, एक भारतीय ने शुरू की थी, तो उनके ईयरफोन से थोड़ा इफेक्ट कम होता है।
जी।
बट देखिए, इफ़ेक्ट तो होता है, चाहे आप सस्ता ईयरफोन लें चाहे आप महंगा ईयरफोन लें। हो सकता है वो थोड़ी ज़्यादा देर आप आवाज़ सुन सकते हैं, बट वो जो सूदिंग इफेक्ट थोड़ा ज़्यादा होगा उसका। बट ईयरफोन्स एज सच हम मेडिकली रिकमेंड नहीं करते हैं।
जी। गौतम जी, एक सवाल मेरा है, जैसे कि अगर हमको ईयरफोन इस्तेमाल करना है तो कितने लेवल का साउंड इस्तेमाल कर सकते हैं, कम से कम ड्यूरेशन उसकी क्या होनी चाहिए, किस तरीके का साउंड इस्तेमाल होना चाहिए ईयरफोन के थ्रू?
ये जैसे मैंने आपको अभी बताया कि हमारी स्टडीज़ कहती हैं कि अगर आप एक ईयरफोन को 90 डेसिबल्स में 1.25 घंटे के लिए यूज़ करते हैं तो वो आपके सुनने के ऊपर इमीडिएटली असर डालता है।
ठीक है,
बट आपका सवाल बिल्कुल सही है कि कॉमन आदमी को ये कैसे पता चले।
कैसे पता चलेगा?
हाँ, उसके लिए तो देखिए हम एक सिंपल रूल बताते हैं 60/60 कि आपकी जो मैक्सिमम वॉल्यूम है, आपके जो भी आप मोबाइल पे गाना सुन रहे हैं या कोई भी, तो आप उसको 60% पे रखिए, not on the full, और 60% of the sound and to be used only for 60 minutes। सिर्फ एक घंटे के लिए आप एट ए टाइम सुनिए, उसके बाद आप ब्रेक दीजिए 5-10 मिनट का, और फिर अगर आपका मन करता है ईयरफोन सुनने का तो सुनिए।
जी
तो ये 60/60 का बड़ा सिंपल सा रूल है, अगर आप इसको लगाएंगे तो इसका असर आपके कान के ऊपर बहुत कम होगा।
जी, यानी ये बहुत ज़रूरी चीज़ है हम जो दर्शक इस वक्त इस कार्यक्रम को देख रहे हैं उनके लिए कि 60/60 से अगर आप इसको सुनते हैं, इसका इस्तेमाल करते हैं, तो ये आपके लिए उतना ख़तरनाक नहीं होगा जितना ये 90 SS पर जाकर आपके लिए होता है। सर, एक सवाल मेरा ये भी है, कई बार हम ये देखते हैं कि लोग कहते हैं कि ईयरफोन के अकॉर्डिंग अगर हम हेडफोन का इस्तेमाल करते हैं तो उससे ज़्यादा नुकसान नहीं होते हैं। आप क्या कहेंगे? हालांकि सुनने में ये भी है कि हेडफोन भी ऐसा नहीं कि बिल्कुल सेफ है, है ना?
नहीं, हमारी <laughs> नहीं, बिल्कुल देखिए हेडफोन भी, हाँ
बिल्कुल सेफ तो नहीं है, लेकिन 100 और 80 या 60-70 कितना रेशियो आप देखकर चलते हैं, दोनों में डिफरेंस कितना रहेगा?
नहीं, देखिए हमारे लिए तो एनीथिंग जो भी कान में डायरेक्ट साउंड दे रहा है, चाहे वो हेडफोन है चाहे वो ईयरफोन है, वो कान के लिए ख़राब है, उस कान के लिए उसकी सुनवाई के ऊपर असर डालेगा।
हम्म हम्म हम्म
और मैं आपको ये बताऊं, आप तो हेडफोन्स की बात कर रहे हैं, फॉरेन कंट्रीज़ में जैसे लोग रॉक म्यूज़िक में जाते हैं, रॉक म्यूज़िक शोज़ में जाते हैं, जहाँ इतनी ऊंची ऊंची साउंड आती है, तो उससे भी कान पे असर पड़ता है जो डायरेक्टली आप नहीं सुन रहे हैं।
जी जी, डायरेक्टली नहीं सुन
तो इसलिए हम ये कहते हैं कि अगर आप डायरेक्टली साउंड दे रहे हैं, चाहे आप हेडफोन से दे रहे हैं चाहे आप ईयरफोन से दे रहे हैं, उसका इफेक्ट सेम ही है।
रहे।
और हम दोनों कंडीशंस में 60/60 का ही रूल लगाते हैं।
जी
हम उन्हें स्ट्रिक्टली मना करते हैं कि आप ये डायरेक्ट साउंड जो आप ईयर को देते हैं ना, ये सबसे ज़्यादा कान के लिए हानिकारक है।
जी।
सर एक चीज़ और मैं समझना चाहूँगी, बेसिक चीज़ें हैं, कॉमन है, क्योंकि अक्सर लोग ये भी कहते हैं कि दोनों कान में ईयरफोन लगाने के बजाय एक एक कान से अगर सुनते हैं तो लगता है कि कम इम्पैक्ट पड़ता है। आप इस पर अपनी क्या राय रखते हैं, आपका क्या कहना है, क्या वाकई लोगों का ये भ्रम ठीक है?
नहीं देखो, ऐसा है, भगवान ने हमें सुनवाई ना दो कानों से दी है ताकि हम दाएं बाएं दोनों से सुन सकें। हम इसे बिनॉरल हेयरिंग कहते हैं।
जी।
और जब हम किसी की सुनवाई जाती है, जब उसको रिहैबिलिटेट करते हैं तो भी हम इसी प्रिंसिपल पे काम करते हैं।
जी।
अब जब आप कान में अगर एक कान में लगा के सुन रहे हैं, पहली बात तो आपको ही अच्छा नहीं लगेगा, दूसरी साउंड दूसरे कान से आपको दूसरी आवाज़ें आएंगी जो कि आप इस म्यूज़िक को अप्रिशिएट नहीं कर पाएंगे।
हम्म हम्म हम्म
और ऐसा है कि अगर आप एक ही कान में लगाएंगे तो ऑब्वियसली उसी कान में आपको ज़्यादा नुकसान होगा, दूसरे कान में नहीं होगा, वो तो जायज़ है।
हम्म हम्म
बट दूसरे ये हम बहुत कम लोग यूज़ करते हैं, I have not seen, या of course just on a lighter note young couples एक दूसरे के एक एक कान में सुनते लगा करके, वो पॉइंट है, बट ऐसा है नहीं, क्योंकि हमारे को भगवान ने दो कान दिए हैं, दोनों कान सुनने के लिए दिए हैं।
हम्म जी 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 जी
और जहाँ तक हो सके अगर एक कान में भी खराबी आ जाती है तो हम बहुत प्रॉब्लम है ये।
जी बिल्कुल। देखिए सर, इस वक्त हमारे पहले कॉलर मनोहर जी जोधपुर से हमारे साथ जुड़ चुके हैं, उनके भी कुछ क्वेश्चंस हैं, जानते हैं क्या कुछ उनका जानना है। मनोहर जी बहुत स्वागत है कार्यक्रम में, आपका सवाल पूछिए सर, क्या जानना चाहते हैं आप?
नमस्कार सर।
नमस्कार।
सर मैं जोधपुर से बात कर रहा हूँ, मनोहर प्रजापत।
जी बोलिए।
सर ये मैं आपको पूछना चाहता हूँ कि ईयरफोन हमारे कानों के लिए मतलब कितने नुकसानदायक है, मतलब कितनी ज़्यादा मतलब वॉइस से कानों पे मतलब वो उन वॉइस का जोर पड़ने से मतलब खतरा है, या नॉर्मली कितना परसेंट हो सकता है ईयरफोन से नुकसान कानों को?
देखिए, ईयरफोन से बहुत नुकसान हो सकता है। अभी हम यही बता रहे थे आपको कि आपकी पूरी की पूरी सुनवाई भी जा सकती है, आपकी सुनवाई बिल्कुल जा सकती है ये ईयरफोन यूज़ करने से। और इसके लिए मैंने अभी एक बड़ा सिंपल सा नुस्खा आपको बताया है। आप 60/60 का रूल फॉलो कीजिए कि आपने जितनी लाउडनेस है, जितनी आप ऊंचा सुनना चाहते हैं तो 60% उसको रखिए और केवल 60 मिनट के लिए दिन में यूज़ करें, एक समय के लिए यूज़ करें, तो उससे आपके कानों पे असर कम पड़ेगा। बट अगर कान के पास आप कभी भी ये ईयरफोन लगाएंगे तो उसका फ़ायदा कुछ नहीं है, लॉन्ग रन के अंदर उसमें कान में नुकसान ही नुकसान।
जी मनोहर जी, उम्मीद करते हैं आपके सवाल का जवाब आपको मिल गया होगा। जो दर्शक इस वक्त इस कार्यक्रम को देख रहे हैं और ईयरफोन से जुड़ा हुआ अगर आपको भी कोई सवाल है, हेडफोन से जुड़ा हुआ अगर आपका कोई सवाल है तो आप सवाल कर सकते हैं। इस वक्त बेहद महत्वपूर्ण मुद्दा है, आप लोगों से जुड़ा हुआ है, बेसिक चीजें हैं ये जो आपको जानना बहुत जरूरी है, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि हम ईयरफोन के बारे में बिना जाने बिना समझे उसका इस्तेमाल करते हैं, फुल वॉल्यूम में इस्तेमाल करते हैं और फिर जब हमारे कान में खराबी आने लगती है, हमारी बॉडी के बाकी पार्ट्स में जब उसका इम्पैक्ट गलत समझ में आता है तो हम समझ नहीं पाते कि आखिर ऐसा क्यों हो रहा है। तो बेहद गंभीर मुद्दा है आज का। जो भी दर्शक इस कार्यक्रम को देख रहे हैं, नंबर लगातार उनके सामने फ्लैश हो रहे हैं, आप जल्दी से हमारे साथ जुड़ सकते हैं। हमारे साथ एक्सपर्ट गौतम वीर जी लगातार जुड़े हुए हैं, आप उनसे सवाल कर सकते हैं।
आपके सवालों का जवाब आप तक पहुंचाएंगे हमारे एक्सपर्ट, क्योंकि ये जो प्रोग्राम है #Batti Jalao, इस पर आप अपने सवाल भी कर सकते हैं। सोशल मीडिया के माध्यम से भी आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। आपका सवाल हम अपने शो में शामिल करेंगे। फेसबुक पर भी आप अपना सवाल कर सकते हैं, ट्विटर के माध्यम से भी आप अपने सवाल हम तक पहुंचा सकते हैं। गौतम जी, एक बेहद महत्वपूर्ण सवाल ये हो जाता है, कई बार आपने देखा होगा कि लोग हेडफोन के बजाय ईयरफोन या फिर हेडफोन लगाकर बात बहुत ज़्यादा करते हैं। डायरेक्टली फ़ोन पे बात करना और ईयरफोन से लगाकर बात करना, कितना इसमें डिफरेंस आप देखते हैं?
ईयरफोन और हेडफोन जैसे मैंने बताया दोनों ही बराबर ही डेट्रीमेंटल है। देखिए बेसिकली हम ईयरफोन और हेडफोन जो है कि हम इसको यूज़ करना चाहते हैं because of privacy.
जी
अब जैसे कि अगर आपने कहा फ़ोन कॉल भी आप उस पर लेते हैं, बेसिकली मिलिट्री के लिए आर्मी वाले लोग जो हैं वो लोग इसको यूज़ करते हैं वॉरफेयर के अंदर कि बाहर बम बम फट रहे हैं, उन्होंने अपना ईयरफोन लगाया हुआ है, उसमें उनको डायरेक्टली इन्फॉर्मेशन मिल रही है हायर कमांड से।
जी जी
हम अपनी नॉर्मल रूटीन में कभी किसी को इसके लिए जो है रिकमेंड नहीं करते हैं कि भाई आप ये ईयरफोन्स लगाइए और ईयरफोन्स लगा करके आप बातचीत करिए। ज़्यादा से ज़्यादा आप ओपन में ही करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा फ़ोन के रिसीवर से।
जी। एक और कॉलर है सर, सतनाम जी हमारे साथ जुड़ चुके हैं इस वक्त। सतनाम जी, बहुत स्वागत है कार्यक्रम में, सवाल पूछिए, क्या कुछ जानना चाहते हैं आप?
जी मैडम, मैं ये जानना चाहता हूँ कि ईयरफोन को कैसे लगाएं तो जो कम से कम नुकसान करे, कैसा होना?
सर, इनका सवाल यह है कि कई बार आप देखते हैं कि लोग बहुत ज़्यादा या मतलब कान में बहुत अंदर तक ईयरफोन को लगा लेते हैं, तो I think जो मैं समझ पाई हूँ इनका सवाल यह है कि उसको लगाते समय, यूज़ करते समय क्या कुछ हम सावधानियां बरत सकते हैं जिससे बहुत नेगेटिव इम्पैक्ट कम हो उसका।
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। ईयरफोन्स देखिए हर कंपनी के आते हैं, वो ईयर मोल्ड के हिसाब से होते हैं। और बेसिकली ये जो है ये आपके जो cartilaginous portion of the ear canal है, हमारा जो कान की ये जो नली है जिस जो पर्दे तक जाती है, ये आधी बोनी होती है और आधी कार्टिलेज होती है। तो ये जो जिस पार्ट को आप हिला सकते हैं ये कार्टिलेज होता है, इसके अंदर वो ईयरफोन फिट हो जाता है, बहुत स्नगली फिट हो जाता है, तभी नहीं तो गिर जाएगा अगर आप यहाँ फिट नहीं होगा, आप उसको यूज़ नहीं कर पाएंगे। हाँ, हमारे हिसाब से तो ऐसा कुछ तरीका नहीं है। हम तो सिर्फ एक ही चीज़ कहते हैं कि आप ईयरफोन कम से कम यूज़ करिए, जहाँ तक हो सके मत यूज़ करिए।
जी। एक और कॉलर हैं श्याम प्रजापत जी हमारे साथ जुड़े हैं। श्याम प्रजापत जी, बहुत स्वागत है कार्यक्रम में आपका, सवाल पूछिए।
हेलो।
जी श्याम जी, सवाल पूछिए। टीवी सेट का वॉल्यूम कम कर लीजिए, मेरा अनुरोध है आपसे, आपसे बेहतर संपर्क हो पाएगा हमारा, क्योंकि टीवी सेट का वॉल्यूम ज्यादा होगा तो उसकी आवाज डिस्टर्ब करेगी। बोलिए श्याम जी।
हाँ तो सर मैं ये कहना चाहता हूँ कि मैं ईयरफोन से मतलब ज़्यादा नुकसान होता है या हेडफोन से?
ईयरफोन से या ईयर, अच्छा ये हेडफोन, जी मैंने बताया, देखिए दोनों ही, वैसे देखिए हेडफोन थोड़ा कम करेगा, थोड़ी ज़्यादा देर में नुकसान कर देगा, बट नुकसान दोनों से ही बराबर होता है।
हेडफोन से।
उसमें ये डिपेंड करता है कि आप कितना ऊंचा सुन रहे हैं। अगर आप एक हेडफोन के ऊपर 100% उन पे सुन रहे हैं अपना पूरा ऊंचा करके, तो वो आपको उतना ही नुकसान देगा। और अगर आप ईयरफोन के अंदर अपना 60% पे जैसे मैंने बताया अगर सुन रहे हैं तो आपको नुकसान कम होगा।
जी।
बेसिकली कान के पर्दे को आप कितनी ऊंची साउंड देते हैं और कितनी देर के लिए देते हैं, चाहे वो किसी तरीके से भी दें, वो आपके कान के सुनवाई को ज़रूर इफेक्ट करेगा।
एक और दर्शक हैं कपिल, इस वक्त हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़े हैं। कपिल जी, बहुत स्वागत है कार्यक्रम में आपका, सवाल पूछिए।
Thank you ma'am. Actually मेरा ये सवाल था कि जैसे मैं ईयरफोन पे सॉन्ग सुनता हूँ या मूवी देखता हूँ तो मेरे को कौन सी कंपनी का ईयरफोन सूट करेगा? जैसे मेरा जो ईयरफोन अभी है वो बहुत हार्ड वॉल्यूम करता है।
कपिल जी देखिए, एक चीज़ मैं यहाँ पर कहना चाहूँ, किसी भी कंपनी को प्रमोशन तो यहाँ नहीं दिया जा सकता, ये कोई ऐसा प्लेटफॉर्म नहीं है, लेकिन हाँ मैं फिर भी डॉक्टर गौतम वीर जी से ज़रूर जानना चाहूँगी कि क्या कुछ क्वालिटी होनी चाहिए उसकी, क्या कुछ पैमाने होने चाहिए, कैसे हम ये पता कर सकते हैं कि ये बहुत अच्छी क्वालिटी का ईयरफोन है। कपिल
नहीं देखिए, ऐसा है कि हम किसी कंपनी को रिकमेंड नहीं करते हैं, जैसे आप बताया आपने उपाध्याय जी, बिल्कुल नहीं करते हैं।
जी। हम्म
और बाहर की कंट्रीज़ में देखो कुछ ईयरफोन्स के ऊपर रेगुलेशंस हैं कि भाई इतने वाला होना चाहिए, उसमें इतना पैमाना होना चाहिए। अब हमारे देश में ऐसा कुछ नहीं है और हम ऐसी कोई कंपनी रिकमेंड नहीं करते। मेरे अभी प्रोग्राम के अंदर मैंने एक कंपनी का नाम लिया था क्योंकि वो बहुत महंगे ईयरफोन देते हैं, उनमें साउंड थोड़ी कैंसलिंग करके आती है तो वो थोड़े अच्छे हैं, पर इसका मतलब ये नहीं कि आप वो ख़रीदिए।
हम्म
हम मेडिकली कोई भी ईयरफोन रिकमेंड नहीं करते हैं, ना हमारी कोई स्टडी है इसके बारे में।
हम्म
हमारे हिसाब से कोई भी ईयरफोन आप ले रहे हैं वो आपको ज़रूर नुकसान ही देगा।
हम्म जी। न्यू दिल्ली से एक और कॉलर हैं गौतम जी, हमारे साथ जुड़े हैं। गौतम जी, बहुत स्वागत है कार्यक्रम में आपका, सवाल पूछिए। गौतम जी, मैं अनुरोध करूंगी टीवी सेट का वॉल्यूम कम करिए, सिर्फ फोन के माध्यम से आप जुड़िए, बेहतर संपर्क होगा।
सर एक्चुअली ऐसा है कि मैं क्या है, एक ईयरफोन यूज करता हूँ, नाइट में ज़्यादा यूज करता हूँ, 5 से 6 घंटा, तो इसमें कितना इफेक्ट पड़ सकता है वो?
जी।
नहीं देखिए, 5 से 6 घंटा तो, और आपकी वॉल्यूम फुल होती होगी, ये आपके कान के लिए बहुत हानिकारक है। मैंने पहले भी बताया, यदि आप 1-1.25 घंटे से ज़्यादा कंटिन्यूसली ईयरफोन यूज़ कर रहे हैं तो ये आपकी सुनवाई पे असर करेगा, और ना केवल सुनवाई पे, इससे आपको सर दर्द हो सकता है, कानों में आवाज़ें आ सकती हैं, कई बार चक्कर भी आ जाते हैं मरीज़ों को इतना साउंड से, क्योंकि ये धीरे धीरे हमारे जो सुनने की नर्व है उसको अफेक्ट करता है। और अगर आप ऐसे 6-6 घंटे 5-6 महीने करेंगे तो आप यकीन मानिए आपकी सुनवाई बिल्कुल गिर जाएगी, आपको सुनने की प्रॉब्लम शुरू हो जाएगी और आपको फिर हेयरिंग एड यूज़ करना पड़ेगा।
तो कपिल जी, आपने देखा कि किस तरीके से बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है। गौतम जी, आपका भी यही सवाल था, इसके बारे में भी गौतम वीर जी ने बहुत अच्छी जानकारी दी आपको। मतलब 5 से 6 घंटे अगर आप इस्तेमाल कर रहे हैं, वो भी फुल वॉल्यूम में कर रहे हैं, तो निश्चित तौर पर एक बहुत बड़ा नेगेटिव इम्पैक्ट उसका देखने को मिलता है। सर, जैसे कि मैं भी इसी पर बात करें, इनका भी ये सवाल था कि मैं एक ईयर में इस्तेमाल करता हूँ, 5 से 6 घंटे करता हूँ, मूवी देखता हूँ, गाने सुनता हूँ, इस परिस्थिति में आप कितना क्या एक व्यक्ति को खुद फील हो सकता है कि जिस कान में वो ईपी लगाकर सुन रहा है उसमें और सेकंड वाले में कितना डिफरेंस है?
बिल्कुल, देखिए ऐसा है कि सुनवाई एक हमारी जो है ना एक स्पेशल सेंस है। आप देखिए अगर आपको सुनने में ज़रा भी प्रॉब्लम हो तो आप इमीडिएटली अलर्ट हो जाते हैं और हर मरीज़ अपने आप ही इसका डॉक्टर है।
जी
अब जैसे आँखों का है, अगर आपको आँखों में दिखना बंद हो जाए तो आपको कोई डॉक्टर नहीं चाहिए, आपको इमीडिएटली पता चल जाता है कि मेरी आँख में कोई तकलीफ़ है। उसी तरह सुनने में भी ये स्पेशल सेंस है।
बिल्कुल बिल्कुल।
जैसे आप फ़ोन लगा के सुनने लगेंगे अपना नॉर्मल तो आपको लगेगा कि मुझे सुनाई नहीं दे रहा है, ऊंचा देना।
सुनाई नहीं दे रहा जी।
तो ये सिंपल सिंपल चीज़ें हैं। कई बार जैसे आप सड़क पे जा रहे हैं, राइट साइड पे कोई हॉर्न बजा रहा है, वो गाड़ी आपके पास आ गई, फिर आपको लगता है पता नहीं मुझे इसका हॉर्न क्यों नहीं सुनाई दिया।
क्यों नहीं सुनाई दिया? बिल्कुल
तो ये सुनने वाली प्रॉब्लम तो आप पेशेंट खुद ही गेज कर लेता है।
बिल्कुल। जैसलमेर से राकेश जी इस वक्त हमारे साथ जुड़े हैं फोन लाइन पर। राकेश जी, बहुत स्वागत कार्यक्रम में आपका। सवाल पूछिए, क्या जानना चाहते हैं?
हाँ नमस्ते मैडम।
जी नमस्कार, सवाल पूछिए।
नमस्कार।
हाँ मैडम, ये मैं पूछना चाह रहा हूँ, जो ये साउंड जो होता है मैडम, जो साउंड की जो गाड़ी होती है,
जी
तो साउंड की जो गाड़ी होती है उसकी जो आवाज़ बहुत ज़्यादा होती है मैडम, उसमें क्या है मैडम, जैसे 2 घंटे 3 घंटे तक ये गाड़ियों के साथ हम जब नाचते कूदते हैं तो उससे कितना नुकसान होता है मैडम?
क्या है उनका, आपकी वॉइस क्लियर नहीं है आपकी ना,
राकेश जी, माफी चाहूंगी मैं, आपकी आवाज ना स्पष्ट रूप से हम तक नहीं आ पा रही। आप कोशिश करिए कि कम शब्दों में आप अपने सवाल को हम तक पहुंचा पाएं।
मैं ये कह रहा हूँ मैडम, जो ये डीजे की जो गाड़ी होती है उससे कितना नुकसान होता है मैडम?
ठीक है सर, इनका ये कहना है कि जो इसकी वॉल्यूम जो इसका होता है, जो वॉइस इसकी होती है, उससे कितना नेगेटिविटी देखने को मिलती है
वॉइस जो सुन रहे हैं ये ईयरफोन से।
जो सुन रहे हैं।
देखिए मैंने बताया आपको कि अगर आप फुल पे रखेंगे, हम बिल्कुल देखिए, देखो आप आजकल एक जैसे आपने बताया कि आपके एंकर ने भी बताया कि ईयरफोन आजकल हर कोई यूज़ कर रहा है, एक हमारे ज़िंदगी का एक अहम अंग बन गया है।
जी।
तो हम इसलिए अब उसके ऊपर रिसर्च करके हम इस नतीजे पे पहुंचे हैं कि आप इसको केवल 60% ऑफ the volume पे रखें और एट ए टाइम सिर्फ 1 घंटे के लिए यूज़ करें।
बिल्कुल
उसके बाद अपने आप को 5, 10, 15 मिनट का ब्रेक दीजिए ताकि जो सेल्स हैं, जो नर्व सेल्स हैं, जो नस है वो थोड़ा रिकूप कर जाए और उसके बाद फिर से सुने।
जी,
अब जितनी स्टडीज़ आ रही हैं, क्योंकि हम किसी को ये तो कह नहीं सकते कि आप ईयरफोन मत यूज़ कीजिए, क्योंकि वो हमारे ज़िंदगी का बड़ा अहम अंग बन गया है।
आप मत यूज यूज करिए, बिल्कुल सही कहा सर आपने,
एक प्राइवेसी भी है और वैसे भी उससे बड़ी शांति रहती है।
बिल्कुल।
आप अपने साथ वाले आदमी को डिस्टर्ब भी नहीं करते हैं, आप अपना सुन रहे हैं।
डिस्टर्ब नहीं करते हैं।
और इसीलिए अब इसके लिए भी और भी इस पे अभी और भी शोध कार्य चल रहा है, हो सकता है कल को कुछ।
बिल्कुल, लेकिन सर बहुत ज़रूरी है कि जो सावधानियां आपने हमारे दर्शकों को बताई हैं वो सावधानियां वो लोग बरतें और उन सावधानी के साथ ही उसका इस्तेमाल करें तो शायद उसका नेगेटिव इम्पैक्ट आप पर नहीं होगा। सर आपका बहुत बहुत शुक्रिया मेरे साथ जुड़ने के लिए, हमारे कार्यक्रम में आने के लिए और हमारे दर्शकों के तमाम सवालों का जवाब देने के लिए आपका बहुत शुक्रिया। तो आज के लिए Batti Jalao में फिलहाल इतना ही, अगले हफ्ते फिर से हाजिर।